नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आज के इस मतलब ये जो हमारी श्रृंखला है जहाँ पर हम आत्मलोक में जो दुनिया है आत्मलोक की, वो आखिर किस तरीके से होगी और एक आत्मा के स्वरूप में हम किस हमें वहाँ पर कौन से अनुभव मिल सकते हैं, आत्मलोक की जो दुनिया है आखिर वो कैसी है, वहाँ पर सारी जो चीज़ें मतलब पृथ्वी की जो दुनिया है वो कैसी है वो हमें पता है, यहाँ पर ज़िंदगी जी रहे हैं हम इसलिए। लेकिन आत्मलोक के बारे में मतलब बहुत सारी मतलब कम जानकारी हमें होती है, तो उसके बारे में जो भी अब तक मुझे जानकारी मिली है तो उसके बारे में हम इस श्रृंखला में दोस्तों बात कर रहे हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं कि आत्मा का जो जीवन चक्र है उसके बारे में, मतलब आत्मलोक में आत्मा के जीवन चक्र को किस तरीके से महत्व होगा। तो जैसे हमने बात किया है दोस्तों कि जैसे आत्मा का जो जन्म है, मतलब हम ये हमारे इंसान के रूप में हम इस दुनिया में जब आए होंगे वो इंसान का हमारा जन्म हुआ, वैसे ही आत्मलोक में हमारी आत्मा का भी कहीं ना कहीं जन्म हुआ है। और सिर्फ जन्म नहीं हुआ बल्कि अब तक हम मतलब अब तक यहाँ पर समझो है हम वर्तमान स्थिति में, तो ऐसे वक्त में हमारी आत्मा ने बहुत सारे जन्म लिए होंगे, बराबर। मतलब एक कोई तो एक उसका जीवन चक्र चला होगा, एक जर्नी, एक सफ़र उसका चला होगा, जहाँ पर चौथे लोक में उसकी कहीं ना कहीं शुरुआत हुई होगी और आज समझो वो छठे लोक में है, मतलब उसने अपने आप बहुत ही अच्छे से प्रोग्रेस किया है, या फिर समझो पाँचवें लोक में है, उसने अपना मतलब विकास किया है और उसके मतलब कुछ जन्म हो चुके हैं, समझो हम समझते हैं, हमें समझने के लिए कि पचास साठ उसके जन्म है। तो ऐसे वक्त में क्या होता है, बस वो जीवन मतलब चले गए, मतलब सब हो गया और अब हमें बस आगे के बारे में सोचना है, ऐसे आत्मा नहीं करती। समझो उसने मतलब अभी वो छठे लोक में है, पाँच चौथे लोक से अभी वो छठे लोक में बहुत ही अच्छे से अपना प्रोग्रेस कर रही है कोई आत्मा। तो ऐसे वक्त में जब वो आत्मलोक में होगी तब उसको बहुत बार दोस्तों उसके जीवन के बारे में मतलब सोचने के लिए कहा जाएगा। जैसे उसने समझो पचास जन्म लिए हैं तो उसका उस जीवन का आखिर सार क्या है, मतलब सिर्फ यहाँ पर बात उसके उस जीवन में उन्होंने क्या अच्छा किया ऐसा नहीं, बल्कि ऐसे कौन से पल थे जहाँ पर वो बहुत ही अच्छे से मतलब अपना कामगिरी दिखा सकती थी, अपना कर्तव्य दिखा सकती थी, लेकिन उसने किया नहीं। ऐसे कौन से जन्म है जहाँ पर जो चीज़ें मतलब पूरी तरीके से उसके विरोध में चली गई थी, बहुत बड़े बड़े संघर्ष का उसको सामना करना पड़ा, लेकिन फिर भी उसने हार नहीं मानी और ये जो एबिलिटी है उसके और मतलब और आगे जाने के लिए उसको किस तरीके से मदद कर सकती है। जैसे जो बड़ा बड़ा खिलाड़ी, मतलब अगर हम किसी भी बड़े खिलाड़ी को ले दोस्तों, तो वो सिर्फ अपने गेम को नहीं देखता, बल्कि वो ये भी ढूंढने की कोशिश करता है कि उसमें क्या कमज़ोरी है। अगर वो मतलब अपने खेल को देखे तो लास्ट पाँच बार या फिर दस बार में किस तरीके से आउट हुआ, कौन सा बॉल ऐसा जो है मुझे मतलब ठीक से मुझे खेलना नहीं आता, मैं थोड़ा सा अचरज में पड़ जाता हूँ और जानबूझ के सामने वाला जो बॉलर है वो मुझे वैसा ही बॉल डालता है। ऐसे बहुत सारे खिलाड़ी मतलब बहुत अभ्यास करते हैं दोस्तों कि ऐसा मैं मतलब क्या करूँ जिससे मैं उस बॉल को अच्छे से खेल सकूँ, मैं उसमें माहिर हो सकूँ।
मैं ऐसी कुछ भी मतलब अपनी कमज़ोरी नहीं बनाऊंगा जिससे कोई मुझे आउट करे। तो इसी तरीके से आत्मा भी बहुत सारी चीज़ों को मतलब ढूंढने की कोशिश करती है कि उसकी कमज़ोरी क्या है, ऐसे कौन से हालात है जहाँ पर ऐसे हालात उसके पास आने के पास वो आने के बाद वो अपने आप पर कंट्रोल नहीं कर पाता। उसके पास ऐसी कोई सी कमज़ोरी है जैसे काम क्रोध लोभ जैसी, तो मेरे पास कोई कमज़ोरी नहीं है जिसकी वजह से मेरा मतलब बहुत ही ज़्यादा मतलब अधोगति हो गई, जिसकी वजह से मुझे नरक में भी जाना पड़ा, बाद में धीरे धीरे मैं ऊपर आ गया। तो ऐसी जो चीज़ें होती है उसको आत्मा का जो जीवन चक्र है उसको कहा जा सकता है। मतलब वो अपने जीवन के बारे में बहुत बार सोचती है। जैसे स्वामी विवेकानंद जी ने भी कहा था कि हमारे जीवन में जो भी चीज़ें घटती है, जो भी हमारे कर्म है, उसको आप याद करके उसमें का अच्छा लेने की कोशिश करो। और ऐसे वक्त में दूसरे ने भी कुछ अच्छा कर्म किया होगा जो मतलब हमें अच्छा लगा या फिर हमें लगता है कि हाँ मैं भी मतलब मुझमें भी वो एबिलिटी चाहिए। जैसे एक कोई मतलब हमारा कोई आदर्श होता है तो हम उसके जैसे बनने की कोशिश करते हैं, तो उसमें क्या अच्छा है वो मुझे लेने की हमेशा कोशिश करनी होगी। तो इस तरीके से जो आत्माएँ होती है दोस्तों, वो आत्मलोक में भी ऐसी चीज़ें करती है, ऐसे मतलब देखा गया है। आत्मलोक में बस अपना मतलब सफ़र को आगे बढ़ाना या फिर अब तक मैं यहाँ पर पहुँचा, अब मैं और भी अच्छा बनने की कोशिश करूँगा, ऐसा नहीं, बल्कि हमारे मतलब भूतकाल को देखना कि मैं मतलब किस तरीके से कई चीज़ों पर गलत तो नहीं था या फिर मैंने किसी के साथ अन्याय तो नहीं किया। अब जीवन में आगे मैं मतलब कुछ सीख चीज़ों को सीखना चाहता हूँ। क्यों? क्योंकि मेरी आत्मा का विकास विकास जितने जल्दी हो सके और जितने अच्छे से हो सके, ये मेरी आत्मा के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण बात है। तो ऐसी जो चीज़ें होती है वह आत्मा के लिए, उसके सफ़र के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। और बहुत बार देखा गया है कि आत्मलोक में ऐसी जो चीज़ें होती है दोस्तों, वो आत्मा बहुत ही ज़्यादा गंभीरता से लेती है और उसमें आगे बढ़ने की कोशिश करती है। तो इसके बारे में मुझे और भी कोई नई जानकारी मिलेंगी तो आपको मैं ज़रूर साझा करूंगा। लेकिन इस कहानी से या फिर इस मतलब तथ्य से, ये पूरी तरीके से सच्ची बात है, एक आत्मा वहाँ पर इस तरीके से अपने आप को मतलब ढूंढने की कोशिश करती है, देखने की कोशिश करती है। तो इससे मुझे लगता है कि हमें यही सीखने की ज़रूरत है कि हमें पृथ्वी पर भी हमें मतलब इस तरीके से सोचना चाहिए कि मैं अपने जीवन में किसी को दुख नहीं दे रहा ना, मेरी तो कोई कमज़ोरी नहीं है ना, कुछ बातें मेरे सामने आई पर आने पर मैं अपने आप पर मतलब ज़रा भी ये नहीं कर पाता। मैं मतलब जैसे कोई लोभ है कि मुझे मतलब कोई कुछ मिलने वाला है तो मैं एकदम मतलब ऐसे वक्त में मैं पाप पुण्य के बारे में नहीं सोचता ना। तो ऐसे मतलब चीज़ों को हमें देखने की कोशिश करनी होगी कि ऐसा मेरे हाथ से मतलब कुछ भी कर्म ना हो, लोभ, काम क्रोध, लोभ, ऐसी चीज़ों के वजह से हमारे हाथ से दोस्तों कोई ऐसा पाप ना हो जिससे कहीं ना कहीं हमें मतलब पृथ्वी पर भी नुकसान हो हमारा और हमारी आत्मा को आत्मलोक पे भी नुकसान हो। तो ऐसी जो चीज़ें होती है वो एक आत्मा के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है कि वो अपने जीवन में ऐसा कुछ भी ना करे जिससे मतलब उसकी अधोगति हो। क्योंकि ये जो बातें हैं वो सिर्फ पृथ्वी पर इंसान को बुरा मतलब लगा नहीं लग सकती या फिर इंसान को ही उससे मतलब बुरा नहीं लग सकता सिर्फ। वैसी जो बातें हैं दोस्तों आत्मलोक में एक आत्मा को भी बहुत ज़्यादा दुख देती है कभी कभी, कि जिसके वजह से मतलब वो आज पृथ्वी पर मतलब अच्छे से कर्म नहीं कर पाई। क्योंकि एक ऐसे मैंने आत्मा की कहानी सुनी थी कि जो एक लड़की के रूप में पृथ्वी पर आई और उसने अपने जीवन में बस मतलब लोगों लोग जैसे बोलेंगे वैसे ही वो चलती गई। वो हमेशा मतलब लोग उस पर कंट्रोल करते थे और ये भी पहला इंसान मतलब उसके जीवन में आया तो वो भी वैसे ही, उसके सबसे पहले पिताजी उस पर कंट्रोल करते थे, बाद में उसका पति भी करने लगा।
बाद में उस पति को छोड़कर उसने मतलब दूसरे से शादी किया तो वो भी करने लगा। मतलब क्या कि बाद में उसको यही पता चला कि वो अपनी खुद की ऐसी ज़िंदगी उसने कभी भी जी नहीं। तो ऐसा हमारे साथ ना हो, जितना हो सके मतलब जो भी गलत हमारे साथ अगर कुछ हो रहा है तो उससे मतलब हम कुछ सीखें या फिर उसमें सही करने की कोशिश करें। या फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं कि मतलब दूसरे पर कंट्रोल करते हैं, तो उनको सीखना चाहिए कि नहीं, दूसरे की ज़िंदगी वो कैसे भी जिए, मुझे अपनी ज़िंदगी जीना है और उसको ज़्यादा मतलब कंट्रोल नहीं करना। क्योंकि आज हम किसी के साथ कुछ बुरा करते हैं तो हम मतलब पहले ही अपने अपना मतलब सेटिंग लगा दिया है कि कल हमारा आकर कोई मतलब इसी तरीके से करेगा। इसलिए ऐसा कुछ भी नहीं करना जिससे दोस्तों हमारे सामने दुख आए। और इसके बारे में मुझे और भी कोई अधिक जानकारी मिली तो मैं आपके साथ ज़रूर साझा करूँगा कि ऐसी जो, क्योंकि ऐसी जो बातें हैं दोस्तों वो एक हर एक इंसान के लिए मुझे लगता है कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। क्योंकि इंसान कभी कभी मतलब कभी कभी किसी को दुख देंगे, कभी कभी किसी का कुछ काम नहीं करेंगे जो आराम से कर सकते हैं, लेकिन फिर भी उनको लगता ही नहीं है कि वो कुछ बुरा कर रहे हैं। तो ऐसी जो मतलब बातें हैं वो एक आत्मा के लिए बाद में दुख देगी और बाद में वो ऐसे ही मतलब दुख का चयन करेगी कि जहाँ पर इसको भी वैसे दुख का सामना करना पड़ेगा। तो इसलिए जीवन का जो चक्र है या फिर जीवन से जो सीखना है वो एक आत्मा के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। और हम सब मतलब आज ये हम जो थोड़ा सा मतलब ज्ञान लेने की कोशिश करें तो उससे कुछ सीखे और जीवन में अगर अच्छे से आगे बढ़े तो ये बातें जो है वो हमारे आत्मा के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगली वीडियो में किसी नए विषय को लेकर मिलेंगे, तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।